हम बाज़ार से दो आम खरीद के ले आए हैं लगाने के लिए। देखिए, फलदार वृक्ष है ये पौधा, आम का पौधा है ये। तो इसको अपने बगान में लगाने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों तो मेरे तरफ़ से सबको नमस्कार। और दोस्तों देखिए, आज को हम लाए हैं बाज़ार से क्या खरीद के जानते हैं? दो आम का पेड़। पेड़ नहीं है, पौधा है, उसको अभी बड़ा पेड़ तो नहीं है, उसको लगाने के लिए लाए हैं घर में। जैसे कि बाड़ी होता है ना, खेत उत में, बगान में, ज़मीन में हम लगाएँगे, उससे छाया मिलेगा। तो दोस्तों, आइए हम आप लोगों को आम का पेड़ दिखाते हैं। दोस्तों, अभी हम आँगन जा रहे हैं। देखिए, आँगन आ गए हैं और हम आँगन में ही पेड़ को रखे हुए थे। तो इधर देखिए, ये देखिए, हम बीच आँगन में ही रख दिए हैं। तो दोस्तों, इसको हम लगाएँगे, बहुत बारिश होने लगेगा ना, उस समय लगाएँगे। हम खरीद के ले आए हैं अभी। तो ये बढ़िया बात है ना दोस्तों। देखिए, अभी जानते हैं बारिश क्यों नहीं होती है? पेड़ नहीं रहने के कारण होती है। और पेड़ से हमको क्या मिलता है? पेड़ पौधा से हवा मिलती है, ऑक्सीजन, जैसे फलदार है, आम का पेड़ ये है। तो ये जब बड़ा होगा, लगाएँगे और लग जाएगा तो लगने के बाद इसमें बड़ा होके फल देगा, हम सब कोई खाएँगे। और हम ही नहीं खाएँगे, हमारे आसपास के पड़ोसी सब कोई खाएँगे, पास पड़ोस के। उसके बाद मेरा बेटा, नाती, पोता सब कोई खाएगा। तो दोस्तों, इसीलिए हम सोचे कि चलो आज हम दो आम का पेड़ ले आते हैं मार्केट से ख़रीद के और इसको अपने बगान में लगाएँगे। और पेड़ से हमें बहुत सारी लाभ है दोस्तों, जैसे कि घर के आसपास रहने से छाया मिलती है, धूप से बचाता है, गर्मी कम लगेगा, फलदार है तो फल भी मिलता है। फिर उसके बाद इसका लकड़ी उकड़ी को भी जलाने में काम आ जाएगा। इधर देखिए, और उसके बाद शुद्ध वातावरण में रहने के लिए मिलेगा। और इस तरह से बहुत सारी होती है, इससे हमको फ़ायदा। और इसके जब गर्मी ज़्यादा लगने लगेगा तो आम के पेड़ के पास चल जाइए गर्मी के मौसम में, ऊपर से आम भी गिरेगा और छाया भी मिलेगी। तो दोस्तों देखिए, हम यही वाले आम को अभी तो लाए हुए हैं लगाने के लिए। तो ये है ना कलमी आम है, तो इसको लगाएँगे अपना हम खेत में या फिर बगान में लगाएँगे, जहाँ जगह मिलेगा हम इसको ज़रूर लगाएँगे और लगाने के लिए ही हम लाए हुए हैं। और आम में देखिए एक नाम भी लिखा हुआ है, इसमें कुछ लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है तो पूरा पढ़ा नहीं रहा है, पढ़ के हम बताते हैं। इसमें लिखा हुआ है मल्लिका, मल्लिका है। देखिए इधर से आप लोगों को दिखा देते हैं थोड़ा अच्छा से, ये नंबर तो आ नहीं रहा है। ये देखिए इधर है और थोड़ा इधर भी है। हम्म, हम्म। और ये दोनों पेड़ को हम लगाएंगे और आप लोग भी एक एक ज़रूर लगाइए अपना घर में, ताकि इससे हमारा है सो पेड़ पौधा हमेशा बना रहे और वातावरण में हम लोग रह सके और आम खाने के लिए मिले या कोई भी पेड़ हो, ज़रूरी नहीं है कि फलदार ही पेड़ हो, छाया भी मिलेगा, ऑक्सीजन मिलेगी और वायु प्रदूषण नहीं होगा। सब चीज़ से हमें बहुत तरह से लाभ मिलेगी, वर्षा भी जल्दी आएगी। इस देखते हैं अभी बारिश नहीं होती है, कितना गर्मी लगता है, गर्मी से हालत ख़राब हो जाता है और लोग बोलते हैं कि बारिश नहीं होता है। उसके बाद ज़मीन की भी बचाव होगा, जैसे कि पेड़ कट जाने के बाद बारिश होने से मिट्टी की कटाव हो जाती है। और पेड़ रहने से क्या होता है, पेड़ रहने से पेड़ का जड़ है सो मजबूती से पकड़ के रखता है ये मिट्टी को, तो मिट्टी की बहाव भी कम होता है। इसीलिए देखिए हमारे आसपास में भी बहुत सारा आम लगा हुआ है, इसीलिए हम सोचे कि आम का ही पेड़ लगाएं, इसलिए हम आम खरीद के लाए हैं। देखिए आम फला हुआ है ऊपर में, अभी हम दिखाते हैं। ये देखिए आम लगा हुआ है ना, दिख रहा होगा आप लोगों को। और video में हम कुछ डाले भी थे, गुच्छा गुच्छा आम था, एक गुच्छा में दस बारह। तो दोस्तों अभी उसको देखिए खा रहे हैं ना, जो भी आदमी लगाया होगा, मगर उसका फ़ायदा तो हम लोगों को मिल रही है। इस प्रकार से अगर हम एक पेड़ लगाएंगे तो आने वाली पीढ़ी खाएगी आम। तो दोस्तों अभी हम दिखाते हैं, दो आम मेरा घर में रखा हुआ है लाके। ये देखिए दो आम है ना, तो इसी प्रकार से अगर हम भी लगाएंगे तो मेरे आने वाले पीढ़ी को आम खाने मिलेगा, पेड़ रहेगा तो सब चीज़ का अच्छा रहेगा, वायु प्रदूषण नहीं होगा और तरह तरह के अनेक तरह के बीमारियों से बचेंगे, कठिनाई भी नहीं होगी। इसीलिए हमने सोचा कि आम का पेड़ लगा देते हैं दो पीस, हमारे आने वाली पीढ़ी खाएंगे, मेरे बच्चे वगैरह और बच्चे ही नहीं सब कोई।
तो दोस्तों, कैसा लगा आप लोगों को मेरा आम का पेड़ लगाने वाले कार्यक्रम पौधा खरीद के जो लाए हैं वो? अगर पसंद आया हो video तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट भी करिएगा कि कैसा रहा। अब यहीं पर रोकते हैं। सभी को नमस्कार।